अब इन्होंने और को बच्चा पैदा करने वाली मशीनी पकड़ लिया और को अपने हस्बेंड को मजाजी खुदा मानना है यह तो सर पे बैट गे यह तो मजाजी हटा करके बैट बैटने को तयार हो गया है अगर मुझे को हिंदू लड़का पसंद आएगा मैं क्यों नहीं इसको boyfriend बिना होगी यह मैं क्यों से शादी में कर सकती है अगर मुसल्मान लड़का कर सकता है तो मैं लड़की भी कर सकती है नमस्कार जी रावराम तो एक इंडियन मुसलिम लड़की है और एक पाकिस्तानी मुसलिम लड़की है यानि इसलाम धरम का इन ठेकेदारों ने क् इक महिला कीकिया स्थी बना दिया वाक्य में यह वीडियो वाई मेरे जिल को छूगय है तो मैं इस पर एक्षिन ले रहा हूँ आप लोगी क्या रहा है करें वीडियो भाई अच्छी लोगे तो लिगए तो लाइक करें वीडियो शुरू करते हैं मेरे खाले कि अब दोस्त और अचय इंदुस्तान के भी हो، जो मिसलिम होती है यह जो Hazretे लीच इ Imma बहु सबी लोगों खांते हो KT अगर ओर यां इसमाant में पाकिसान जब एक हो खांसे सबकिंगे मारे दिया में चाहां तो कि यह जी पर अच्ठाम पर पर थे को कें recalled चैनि धिय latch को नहीं होता यह बड़ी अच्छी बात के यहां तो अच्छा लड़की है तो दस पढ़ा दो और शादी कर दो लड़का है ठीकर आपने बारा बचे भी आएका तो कोई प्रॉब्लम नहीं है लड़की थे बचे तो आपने घर आ जाना है तो यह हम किस से सीखते हैं यह उपनी मा से सीखते अपनी दाथी सीखते हैं अपनी नामी सीखते है और बच्पन से बटाया जाता है लड़के को आजादी आपने लड़की n highly और यह लड़के को अगर जहीं से संद्लू किया जासे तो शायद रभ नений और मीरे तो शायद हेससे ए तो कहजह़ग नही जान जेसी तो और भु तो यह जितनी भी इडियोटिक और नॉनसेंस चीज़े हो रहे है ना यह क्राइम हो रहा है मर्दों के हाथ से लेकिन बली का बख्रा बन रहे हैं यह मुसल्मान ओर्टों को अगर लड़का तलाग दे देता है अब वो खराब हो जो सच्छा यवी आई लड़की का हो रहा है लड़की ही खराब है तलाग शुदा लड़की हो रहे है जो मर्द दे रहा है लड़की ही खराब है सरूर तुम में ही कोई प्रॉब्म रहा होगा जो तो बच्चा लेकर के घर आदेगी और वो फिर से अपनी शादिवादी करके मगन हो गया है और भाई एक बच्चे वाल अगर मुसल्मान लड़का कर सकता है, मुसल्मान लड़की भी कर सकती है, बिलकुल कर सकती है इनका कुद का बनाया हुआ है, यह कुरान नहीं काया है, कि आप अपने गर की ओरतों को आया समझेए, बच्चा पैदा करने वाली मशीन समझेए, उनको पॉलिगेमी और हलाला का विक्टिमाइज कीजिए, आप उसको विक्टम बनाईए तलाख देकर के कुरान नहीं काया है आप अपस में दूसरे को पसंद ना करते हो, मगर रहते चले जाएं वो भी तो सही नहीं है मैंने बहुत अपने एक्सपरियंस से जितने केसे में देखती हूँ, आए दिल मेरी ओफिसमें, मेरी चेमब में तस्वारा ऐसे लोग ऐसी ओरते आती हैं जो रोते वे आती हैं आप सोची कुरान में इंटिमेट रिलेशन के लिए भी बहुत सारी पाबंदिया लगाई हैं यह कि मैंने ऐसे भी केसेज देखे हैं कि अना सेक्स मुस्लिम नड़का करता है और लटकी को बादा मजबूरन में उसको मजबूरी आकर उसको पेस्पाहिल करना करा है अने हस्बंड केस्पेश को और टोर्चल वो सहीं नहीं पा रहे हैं तो हमारे मुसल्मान मदूं के दिमाग में कुछ जो ऐसे टीम मैठेवे हैं जो आपने आपको समाज का खेकेदार समझते हैं मैं तुमको बल्चे पाइदा करने वाली मशीन समझता हूं मैं तुमको आगे नहीं बढ़ने दूँगा मैं तुमको पढ़ने नहीं दूगा तो फिर और टो कहेंगे क्यों नहीं करता है लेकि जैसे ही कहेंगे कि आप तो एक मोती हैं आपको तो ठक कर रहना चाहिए आपके जिस्म दिखाई नहीं देने चाहिए इसलाम कहता है कि जन्जर्र जमीन जो है वो छुपाने वाली चीज है तो हम भी सोचने लगें कि यारी इसलाम तो ऐसा कह रहा है तो हम तो छुप ले रहें हिजाब में छुप जाए लोगे का प्लें पहल लें और कैसे तो छुपा लें तो इसलाम के नाम से ठेल हो रहा है ये ओरतों को डॉमिनेट करने का जो एक डायपॉली देप चल रहा है इसको तोड़ना इसको खतम करना और अपनी आइंटिफिकेशन को आगे लाना को जरूरी है मुसल्मान और कंपो आप लिकुल ठीक कहरी है और वैसे वाकरी मेरा थोड़ा से इसलिए कि मैंने अपने मामों को अपने चाचा को अपने ताया को अपने भाईयों को जो है कि आपने में वे लाएंगी का में देखा कि वो ऑफिसे भी आएंगे कि अपने चाचा का मखबी दो रहे होते है तो इसलिए मुझे लगता है कि हमारे हाहा उरत राज है अर्जू जी इवरी मॉर्नी मेरे दे दे ब्लैक पापी दे लिजे जो करता हूं और बूचे बगला काफिट तो एसे मर्द होते हैं जिनको अपना आइडियल बनाने में अच्छा लगता है कुछ आसे मर्द हैं आम मुस्लिम कमीदी में कि अगर यह कहथा है कि यहां से नहां रगज़ो तो उनकी बड़ा होगा है उनको लगता है कि उनके सेल्फ रिस्पेक्ट में बवाट बड़ा दखका पहुंचा है इवन मैंने आपकी ओप्रमर्सी भी देगी बिंधिया वाटी वाला तो लोग हम लोगों को जैसे टार्गेट करके रखते हैं कि भई तुम कुछ करो कि हम तो को कर हंटो पना दे हाँ अर आगर आप आप वी पुम्स अघ पिल्कुल भी पिर आप नी जी जिंदी ही नहीं सकते हैं आपको को अदिकार ही नहीं है कि पहमस होने के बाद आप अपनी नीजी जिंदीगी जी सकती है ये एक हवा बनातिया है इंटोगे बिलकुल देखें कही ना कही मुसल्मान कम्यूनिटी ना अपने आप भार ना ने चाहिए कही ना कही वो ऐसा सोचते हैं कि मिस टखी ठीक है कि हम जाहिल हैं हम बहुत और्फोडोग्स हैं हम बहुत अपने बहुत सब्सक्राइब माइन हैं लिकिन ये सारे जितनी भी बांडेशन है आप स्टेपाइस गीनियेगा वो स्फिर पॉर्तों के लिए है रम्जान में रोजा नहीं रख रही हो अब है तुम भी रख हो तुम्हारे ऑपर भी परस है तुम्ही तुम्ही नहीं बढ़ रही हो स्रप तुम्हारे ऑपर भी परस है Allah ने एक सिस्टम बनाया कि आप औरो बच्च्पे-बच्चा करना गे आदे वाली इन्होंने और उरत को बच्चा पादा करने वाली मशीनी पखड़ लिया भई आपने हस्बेंट को मिजाजी खुदा मानना है ये तो सरबे बहट गए है ये तो मसाजी हटा करके खुदा इपन करे के पैटे को तयार हो गए है एक सब्सक्राइब में जी पर चाहिए तो इतना इड्यूकेशन बढ़ेगा उतना और वह गटेगा जैसे गटेगा वह तो पर्धान मंतरी ने जी ने जब एक योजना लाई के बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाऊ तो बेटी बच भी रही है बेटी पढ़ भी रही है लेकि अगर मदर से के बच्छों के एकात में कुरान होता तो दूसरे आपने कम्प्यूटर होना चाहिए क्योंकि वो ऐसा चाह रहे है कि मुसल्मान के अंदर खाबलियत है जो निखर कर बाहर आए जो मुसल्मान को किसी की चापलूसी ना करनी पड़े किसी का मतलब किसी के अंदर ना रहना पड़े वो खुद अपने लीगल राइट्स के लिए अपने फंडमेंटल राइट्स के लिए खुद पढ़े है खुद समझे और खुद कहे तो इसमें बुरा नहीं है तो वाक्य में जो मैं बताहूं वीडियो शुरू करते हैं एंडिं होगी ठीक है मेरी थोड़ी तो इसलाम के अंदर कुछ जादा ही तो इसलाम के अंदर मैं लाओ के साथ क्या हालत कर दिया वाई सब क्या थी वह एक खिलोना बना के इन्होंने रख दिया है वाई साब तभी तो भी एक खराब मस भाई देखो आखे कैसे होगी है तो जहीं मैं थोड़ी द्वाई ले लू अक्ष्मा माहल होगा आपसे कि मैं वीडियो कंप्लीट नहीं कर पा रहा हूं कि पूरी नहीं बता पा रहा हूं ठीक है तो नेक्स वीडियो को रैसी मज्जेदार है वाई साब मॉलाना की वह ज लेडियो